नमस्कार, रेसिपी हॉल में आपका श्रागत है, आज हम बनाएंगे बेंगल का मसाला, जिसे हमने बिना प्याज और लेशन के बनाया है और बिलकुल एक अलग मसाला के साथ बनाया है, लेकिने से बनाने से पहले आप हमरे चेनल को लाइक किजिए, शेर किजिए, सब्सक्रा में आधा कप मुफली लिया है, इसे हम थोड़ी देर भूनेंगे, इसके बाद इसमें हम आधा टेपल स्पून धनिया लेंगे, दो लाल मिर्च लेंगे, दो इलाइची, दो दाल्चरी और दर लांग डालेंगे, और आखिर में इसमें हम एक टीश्पून जीरा डालेंगे, किमकि जीरा जो है बहुत ही जल्ली चटक जाता है, इसलिए इसे हम आखिर में डालेंगे, और इसे आची तरह हम भूनेंगे, धीमी आंच में भूनेंगे, जो थोड़ा सा ट्राय रोस्ट हो जाए, तभी हम एक ग्राइलर जायर में दो बड़े टोमाटर लेंगे, और एक इंच अधरक डालेंगे, और इस सारे मसालों को डालकर एक साथ पीछ लेंगे, और फ़िर से उसी प्यान में दो टबसपून तेर लेंगे, और हमने लंबे-लंबे बेंगल लिया है, जिसे हमने थोड़े से हालती और थोड़े से नामक डाल कर मेरीनेशन करकर खाए, इसे हमने डंठल के साथ कटा है, यह देखे इस तरह हम थोड़ी देर से लो प्राई कर लेंगे आप सहे तो डिफ्राइब भी कर सकते हैं एक दो मिनिट हाई फ्लेम में इसे पकाएंगे कवर करके इसके बाद दो मिनिट के बाद इसे हम पलट लेंगे देखें एक तरफ यह थोड़ा सा लाल हुज के पक चुका है अब हम इसे कवर करके धिमी आँच में पांच मिनिट के लिए पकाएंगे और बीच बीच में इसे पुलट पुलट करते रहेंगे और पांच मिनिट के बाद यह देखें यह बिलकुल लाल पक चुके है दोना तरफ से इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और जो बचा हुआ तेल है उसे से हम सब्जी बनाएंगे अब फिर से थोड़े से तेल डाल देंगे एक तेज पता लेंगे एक टी स्पून जिया डालेंगे और ग्यास की फ्लेम को लोग करके एक टी स्पून लाल मेट्स पाउडर एक टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और जो मसाला हमने पीस कर रखा है इसे हम डाल देंगे और मसाला को अच्छी तरह पकाएंगे और कोई मसालों की जरूत नहीं है क्योंकि हमने धनिया और जीरा दलचिनी इलाइज सब कुछ डाल रखा है बस थोड़ा ऐसा नमक डालेंगे नमक आप देखकर डालिए किनकि हमने बेंगर में नमक डाल रखा है अब हम ग्यास की फ्लेम को लोग करके इसे कवर करके दो मिनेट के लिए पकाएंगे दो मिनेट के बाद यह देखिए आच्छी तरह बोल रहा है इस पर एक ती स्पूर शुकर डालेंगे शुकर अप्शनाल है आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं इसे लेकिन थोड़े से शुकर डालने से सब्जियों में स्वाद का इन्हेंज शोथ है अब हम इसमें फ्राई की वे बेंगन को डालेंगे और इसे ग्रेवी के साथ अच्छी तरह पकाएंगे और इसे कभर करके दो मिनेट के लिए पकाएंगे ताकि ग्रेवी के साथ अच्छी तरह मिल जाएं और उपर से थोड़े से गरम मसाला पाउडर चिटकेंगे और थोड़े से कस्तुरी मित्री डालेंगे ताकि इसके स्वाद में थोड़ा और निखार आजाएं और इसे अच्छी तरह मिलाएंगे हमने बहुत ही थोड़े से ग्रेवी रखाएं आप चाहते हैं थोड़े पानी और डालकर और थोड़े बना सकते हैं लेकिन ये थोड़े मोटा ग्रेवी अच्छा लगता है इसे एक बार आप घर पर जरूर बनाएं खाएं और अपना कमेंट हमें जरूर शेर करें मेरी वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो मेरी चैनल को सब्सक्राब करें शेर करें